पार्टी कैसे हो बेटा आप सब लोग? I hope सब अच्छे हैं, सब ठीक हैं। आज की इस वीडियो में जैसा कि आप लोगों को पता ही है, आप लोगों का बहुत ही ज़्यादा एक चैप्टर है comparing quantities के नाम से, comparing quantities. और क्लास की अगर मैं बात करूँ तो ये क्लास 7 में भी है और क्लास 8 में भी आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। तो इसके अंदर आप लोगों को कुछ चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, उसी के ऊपर आज हम बात करने वाले हैं और ध्यान रखेंगे कि कौन-कौन से कॉन्सेप्ट इसमें आते हैं और कौन-कौन सी चीज़ें आप लोगों को पता होनी चाहिए इसके अंदर, ठीक है बेटा। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर के अंदर। सबसे पहले तो आपको एक चीज़ पता होनी चाहिए, परसेंटेज, जो आप फोर्थ फिफ्थ सिक्स्थ क्लास से थोड़ा-थोड़ा आप लोगों ने सुना होगा नाम, लेकिन आप लोगों को पता नहीं होगा। तो परसेंटेज का मतलब सिंपली हम लोगों ने मैम ये सुना है कि जैसे हम लोगों के स्कूल में मार्क्स आते थे, मेरे 80% आए, मेरे 90% आए, तो यहाँ पर ये साइन जो है वो लगता था, इस साइन को ही परसेंटेज का साइन बोला जाता है, ठीक है। लेकिन अब मेन जो दिक्कत है वो ये आती है कि यहाँ पर ये चीज़ रहती है कि अब इसको हमें कन्वर्ट करना है या फिर परसेंटेज फॉर्म निकालनी है, वो कैसे निकाली जाए, वो आपको बड़ी क्लासेस में देखने के लिए मिलती है, ठीक है। तो अगर मैं आप लोगों को बोलूँ परसेंटेज, तो परसेंटेज का मतलब बेटा होता है 100, ठीक है। जब भी हम किसी की परसेंटेज बोलते हैं ना तो वो 100 में से ही होती है। अब देखो आपके स्कूल में मार्क्स आए 75%, तो वो कितने में से आए हैं? वो 200 में से नहीं आए, वो 250 में से नहीं आए, वो 500 में से नहीं आए। परसेंटेज हमेशा 100 में से ही काउंट की जाती है, ठीक है। ओके, I hope इतनी चीज़ आपको समझ आ गई। अब इसमें क्वेश्चंस जो हैं वो देखने के लिए मिलते हैं परसेंटेज कन्वर्जन के। कन्वर्जन का मतलब ये होता है कि आपको परसेंटेज को कन्वर्ट करना है। किस किस तरीके से कन्वर्ट करना हो सकता है, अगर मैं बोलूँ आप लोगों को, जैसे मैंने लिखा है थ्री रेशो वन, इसको हमें अ, मतलब कि परसेंटेज में कन्वर्ट करना है। अब ये कौन सी फॉर्म है? ये एक रेशो फॉर्म है, ठीक है। तो अभी हमें इसको कन्वर्ट करना है तो कैसे करेंगे? सबसे पहले आ जाएगा थ्री अपॉन में, पहले हमें इसकी परसेंटेज फॉर्म जो है वो निकालनी है, तो थ्री अपॉन में क्या हो जाएगा, इन दोनों का टोटल कितना है फोर, थ्री अपॉन में फोर। Then उसके बाद में फोर कैसे आया, अगर मैं बोलूँ आप लोगों को, आपने अगर पिछले टाइम पर की है होंगी चीज़ें तो इसके अंदर प्लस करके फोर आता है, ठीक है। किस तरीके से आता है, जैसे अगर मैंने बोला है आपको थ्री रेशो वन, तो यहाँ पर थ्री अपॉन में फोर, और हमेशा जब हम परसेंटेज निकालते हैं तो हमें हंड्रेड ही लेना होता है, तो कहीं ना कहीं आपको हंड्रेड ज़रूर दिखेगा, तो यहाँ पर इंटू हंड्रेड होगा, ठीक है, इंटू हंड्रेड। अब इसकी हम कटिंग कर देंगे, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव थ्री ज़ा हो जाता है सेवेंटी फाइव, ठीक है। तो ये सेवेंटी फाइव क्या आ गया, परसेंट। ये आपकी फ्रैक्शन की जो है मतलब रेशो फॉर्म का हमने परसेंटेज फॉर्म निकाल लिया। इस तरीके से बहुत सारी फॉर्म्स होती हैं, फ्रैक्शन को भी हम रेशो परसेंटेज में कन्वर्ट करते हैं, डेसिमल को भी परसेंटेज में फॉर्म करते हैं, बहुत सारी चीज़ों को हम परसेंटेज फॉर्म करते हैं, ठीक है। अब जैसे कि, अ, अगर ये तो फ्रैक्शन टर्म थी, ऐसे हम लोगों को अगर मैं बोलूँ आपको डेसिमल फॉर्म दी है, इसको मैं बोलूँ परसेंटेज में चेंज करिए, ठीक है। तो परसेंटेज में इसको कैसे चेंज करना होगा हमें, Zero point two five है तो ये ट्वेंटी फाइव अपॉन में क्या आ जाएगा हंड्रेड, ये तो हमें पता ही है, पॉइंट के बाद जितने डिजिट होते हैं उतने नीचे जीरो लग जाती हैं, है ना। और परसेंटेज में चेंज करना है तो परसेंटेज का हंड्रेड, हंड्रेड से हंड्रेड कट हो गया and answer will be twenty five percent. तो ये आपका ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव का जो परसेंटेज फॉर्म है वो बनी ज़ीरो मतलब ट्वेंटी फाइव परसेंट, ठीक है। I hope ये चीज़ आपको ध्यान से आपको समझ आई होगी, ये आपको अब दिमाग में रहेगी तो आप बहुत सारी चीज़ें आराम से कर लोगे। चैप्टर आपका एकदम बेसिक जो है पूरा क्लियर हो जाएगा इस वीडियो को देखने के बाद, ठीक है। तो इस तरीके से परसेंटेज को कन्वर्ट किया जाता है। अब इसके बाद एक टर्म और आ जाती है, जैसे मैं बोल देती हूँ कि हमें किसी चीज़ का परसेंट निकालना है। जैसे मान लो मैं सौ रुपये थे मेरे पास और मैं मार्केट जाती हूँ, ठीक है, मुझे मम्मी ने सौ रुपये दिए कि बेटा ले सौ रुपये हैं ये, और मार्केट जाओ और मार्केट में आप जो है एक शॉप से थोड़ी सी सब्जियाँ लेके आना। तो मैं सब्जियाँ लेकर आई और वो जो सब्जी है वो वन बाय फाइव रुपीज़ की आई, हंड्रेड में से वन बाय फाइव रुपीज़ की वो आ गई। या फिर इसके अलावा मैं बोल दूँ कि ट्वेंटी परसेंट की मैंने सब्जी ले ली। अब मैं मम्मी को ये तो नहीं बोलूँगी अपनी कि मम्मी मैंने हंड्रेड में से ना वन बाय फाइव की सब्जी ले ली, नहीं ऐसे नहीं बोलूँगी ना। मैं ये बोलूँगी कि मम्मी मैंने हंड्रेड में से ना ट्वेंटी परसेंट की सब्जी ले ली, ऐसा तो नहीं हो सकता ना। हमें इसकी एक अमाउंट वाली फॉर्म निकालनी है। या तो मैं बोलूँगी सौ रुपये में से मैंने दस रुपये की सब्जी ली, बीस की ली, तीस की ली, पचास की ली, सत्तर की ली, ऐसे बोलूँगी मैं। तो उसी फॉर्म को अब हम निकालना सीखेंगे कि कैसे निकालते हैं, ठीक है। मान लो अगर मैं हंड्रेड रुपीज़ थे और हंड्रेड का मैंने आगे अगर ये बोल देती हूँ, जैसे कि मैंने बोला कि टू बाई फाइव की मैंने सब्जी ली, तो आपको टू बाई फाइव निकालना है हंड्रेड का, तो हंड्रेड का टू बाई फाइव ऐसे निकलेगा, ठीक है। Two by five of hundred, of का मतलब ही मल्टीप्लाई का साइन होता है। अब इसकी कटिंग कर देंगे, फाइव टू ज़ा टेन, जीरो की जीरो, तो इन दोनों को जब हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ट्वेंटी टू ज़ा कितना आया है, फोर्टी। तो हंड्रेड में से मैंने कितने का सामान लिया, फोर्टी रुपीज़ का सामान लिया, ठीक है। अब आप अपनी मम्मा को जब बताओगे तो यही बोलोगे ना फोर्टी रुपीज़ का, ये थोड़ी ना बोलोगे टू बाई फाइव का लिया। तो हमें इसको इस तरीके से फाइंड आउट करना होता है, ठीक है। अब अगर मैं एक और एग्जाम्पल ले लूँ, जैसे मैंने ट्वेंटी परसेंट लिया तो मैंने कहा मेरे पास सौ रुपये थे, मैंने उसका ट्वेंटी परसेंट खर्च कर दिया, तो कैसे निकलेगा, तो इसके लिए हमें निकालना पड़ेगा twenty percent of hundred, simple. तो ट्वेंटी परसेंट ऑफ हंड्रेड में मैंने ऑफ का मतलब बताया क्या होता है, मल्टीप्लाई होता है। ट्वेंटी परसेंट का मतलब क्या होता है, जब परसेंटेज जब आपको साइन दिख गया तो नीचे आपके लग जाएगा हंड्रेड, ठीक है। जब आपको परसेंटेज का साइन दिख गया तो नीचे लग जाएगा हंड्रेड, हमेशा जब परसेंटेज जिसके भी साथ है उसके नीचे हंड्रेड हमेशा आएगा। ऑफ का मतलब होता है मल्टीप्लाई एंड then क्या है हंड्रेड, ये हंड्रेड यहाँ आ जाएगा। देन नेक्स्ट हंड्रेड से हंड्रेड कट हो गया और क्या बचा सिर्फ ट्वेंटी। तो हंड्रेड का ट्वेंटी परसेंट कितना है ट्वेंटी, तो हमने हंड्रेड में से कितने रुपए खर्च करे, ट्वेंटी रुपीज़ खर्च करे। ओके, आई होप ये चीज़ आपको समझ आ रही होगी। एक एग्जाम्पल हम और लेते हैं। मान लो मेरे पास फाइव हंड्रेड रुपीज़ थे, ठीक है, I went to market and मेरे पास जो है फाइव हंड्रेड रुपीज़ थे। अब मेरी फ्रेंड जो है मुझे रास्ते में मिल गई, उसने मुझे बोला यार तो मुझे अपना फिफ्टी परसेंट जो है अमाउंट दे सकती है।
तो मैंने कहा ठीक है ले ले, कोई बात नहीं। अब फिफ्टी परसेंट अमाउंट हमें पता भी तो होना चाहिए ना कितना है, हमें तो नहीं पता फिफ्टी परसेंट का। अब हम ये तो है नहीं कि फिफ्टी परसेंट का एक नोट है हमारे पास, हम वो उसको दे देंगे, नहीं, हमें कोई अमाउंट निकालना पड़ेगा। तो इसके लिए हमें निकालना पड़ेगा fifty percent of five hundred, ऐसे ही निकालना पड़ेगा। तो fifty percent of five hundred का मतलब फिर से वही फिफ्टी और परसेंटेज का साइन लगा है तो नीचे क्या आ जाएगा हंड्रेड, ऑफ का मतलब क्या होता है मल्टीप्लाई एंड then last में फाइव हंड्रेड, खत्म। अब ऊपर नीचे आपको कटिंग करनी है, कटिंग आपका बेस है यहाँ पर इस चैप्टर में, आपको कटिंग करना आना चाहिए बेटा, ठीक है। हंड्रेड वन ज़ा हंड्रेड, हंड्रेड फाइव ज़ा फाइव हंड्रेड। अब इन दोनों को हम क्या कर देंगे मल्टीप्लाई, फिफ्टी फाइव ज़ा टू फिफ्टी, तो ये आपका आ गया। मतलब वो पाँच सौ रुपये में से वो कितने पैसे मांग रही है, वो ढाई सौ रुपये मांग रही है कि मुझे ढाई सौ रुपये दे दो, ठीक है। इस तरीके से ये क्वेश्चंस होते हैं। तो आपको क्वेश्चन देखने के लिए ऐसे ही मिलते हैं, जैसे मैंने बोला twenty percent of one eighty. अब twenty percent of one eighty का मतलब ट्वेंटी परसेंट का नीचे हंड्रेड ऑफ वन एटी, ठीक है। एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट, ऊपर नीचे ही कटिंग करनी है हमेशा, आमने सामने कटिंग नहीं होनी चाहिए, ठीक है। एक या तो हम इसकी कटिंग इससे कर सकते हैं या फिर हम इसकी कटिंग इससे कर सकते हैं, ये दोनों कभी भी कट नहीं हो सकते क्योंकि ये आमने सामने में है, ठीक है बेटा। अब यहाँ पर हंड्रेड से हंड्रेड, जीरो से जीरो कटा, ये जीरो से ये जीरो कटा, क्या बचा टू इंटू एटीन बचा, तो एटीन टू ज़ाइज थर्टी सिक्स, तो मतलब कि वन एट्टी का ट्वेंटी परसेंट कितना है थर्टी सिक्स है, ठीक है। इस तरीके से इसमें क्वेश्चंस आपको देखने के लिए मिलेंगे। अब वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड ले लेते हैं क्वेश्चन और वो बोल देते हैं कि twenty percent of it is two hundred. अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा के आ गया, लेकिन हमें कंफ्यूज नहीं होना है, बहुत ही सिंपल है। क्या बोल रहे हैं, ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी परसेंट का मतलब होता है ट्वेंटी एंड अपॉन में हंड्रेड, क्योंकि परसेंटेज फॉर्म लगा है। ऑफ का मतलब होता है मल्टीप्लाई का साइन, ठीक है। अब इट का मतलब है किसी चीज़ का ट्वेंटी परसेंट, बट हमें किसी चीज़ का तो हमें बताया ही नहीं किसका परसेंट, तो उसको हम लेट कर लेंगे एक्स। Then उसके बाद इज का मतलब होता है इक्वल्स टू का साइन और लास्ट में आ जाता है टू हंड्रेड, ठीक है। ध्यान से समझिएगा, सबसे पहले हमने ट्वेंटी परसेंट का ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड करा, ऑफ का मतलब होता है मल्टीप्लाई का साइन, it का मतलब होता है एक्स क्योंकि इट की वैल्यू हमें नहीं दी हुई, इज का मतलब होता है इक्वल टू का साइन और टू हंड्रेड का यहाँ टू हंड्रेड आ गया, ठीक है। अब हम इसकी करेंगे कटिंग, पहले हमें इसको सॉल्व करना पड़ेगा। हंड्रेड ट्वेंटी को एक्स से मल्टीप्लाई करा, कितना बना ट्वेंटी एक्स, और नीचे क्या आ जाएगा हंड्रेड इक्वल्स टू क्या आ जाएगा टू हंड्रेड, ठीक है। इस तरीके से मैं यहाँ पर लिख देती हूँ, पहले आया ट्वेंटी एक्स, यहाँ पर आया हंड्रेड, इधर आया टू हंड्रेड। अब इस तरीके की जब आपके पास टर्म आ जाएगी ना तो आपको क्रॉस मल्टीप्लाई करना है ऐसे, तो टू हंड्रेड और इंटू हंड्रेड ऊपर आ जाएगा, टू हंड्रेड इंटू हंड्रेड ऊपर आ जाएगा, और जो ये एक्स वाली टर्म होती है ये हमेशा नीचे आती है, तो नीचे ट्वेंटी आ जाएगा। कटिंग करेंगे, ट्वेंटी टेन ज़ा टू हंड्रेड, ठीक है। और अब इनको मल्टीप्लाई कर देंगे अगर तो ये आ जाएगा एक दो तीन, क्योंकि यहाँ पर एक दो तीन तीन ज़ीरो हैं, तो ये आ गया वन थाउजेंड, ठीक है बेटा। तो इस तरीके से आपको दो टाइप मिलते हैं कॉम्प्लिकेटेड टाइप के, तो वो आपको इस वीडियो से समझ आ गए होंगे, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट जो इसमें टाइप आ जाता है, परसेंटेज तो हो गया, कन्वर्ट करना मैंने बता दिया आप लोगों को। अगर आपके पास रेशो फॉर्म आ जाती है, इसको आपको कन्वर्ट करना है परसेंटेज में, तो आपको कैसे करना है, पहले आपको टू का रेशो निकालनी है, टू की परसेंटेज, फिर थ्री की परसेंटेज कैसे निकलेगी, टू अपॉन में थ्री और टू कितना होता है फाइव, और परसेंटेज निकालनी है तो इंटू हंड्रेड, फाइव टू ज़ा टेन, जीरो की जीरो, ट्वेंटी टू ज़ा फोर्टी, एक आ गया फोर्टी परसेंट। अब थ्री की निकालनी है तो थ्री फिर से अपॉन में फाइव इंटू में हंड्रेड, फाइव टू ज़ा टेन, जीरो की जीरो, तो ये कितना आ गया टू थ्री ज़ा सिक्स, मतलब सिक्सटी परसेंट। तो ये आ गई रेशो को परसेंटेज फॉर्म करना, ठीक है। और इसी के अलावा मैंने अभी एक बताया जीरो पॉइंट फाइव है, इसको मुझे चेंज करना है परसेंटेज फॉर्म में, तो कैसे करूँगी, जीरो पॉइंट फाइव नीचे आ जाएगा टेन, टेन क्यों आया, क्योंकि पॉइंट के बाद यहाँ एक ही डिजिट थी जो हमने डेसिमल में करा हुआ है, तो अपॉन में टेन और इंटू में हंड्रेड, क्योंकि हमें डेसिमल इसमें चेंज करना है परसेंटेज में, टेन टेन ज़ा हंड्रेड। और यहाँ पर ये जो जीरो फाइव है इसका ये फाइव ही रह जाता है क्योंकि जीरो फाइव कोई डिजिट नहीं होता, तो फाइव टेन ज़ा फिफ्टी, तो ये आ गया फिफ्टी परसेंट। ओके बेटा, इस तरीके से आपको क्वेश्चंस जो हैं वो देखने के लिए मिलते हैं। अब आगे अगर हम बात करें तो क्वेश्चन एक और टाइप आ जाता है इसके अंदर, यूनिटरी मेथड। यूनिटरी मेथड, इसके अंदर मैं आपको बहुत ही मज़ेदार सी ट्रिक बताऊंगी जो आपको ध्यान रखनी है और आपके क्वेश्चंस कभी भी गलत नहीं होंगे। क्वेश्चन कैसे होते हैं, यूनिटरी मेथड का मतलब होता है जैसे टेन बुक्स का जो अमाउंट है, टेन बुक्स आती हैं वन थाउजेंड की, तो ट्वेंटी बुक्स कितने की आएंगी। अब कई बच्चे जो हैं वो इस क्वेश्चन को माइंड में भी सॉल्व कर लेंगे क्योंकि इजी सी स्टेटमेंट है, लेकिन अगर थोड़ा मुश्किल से आ जाता है तो कैसे होंगे इस टाइप के क्वेश्चंस। उसको करने के लिए आपको क्या करना है, क्वेश्चन है टेन बुक्स की जो कॉस्ट है, ten books cost equals to one thousand rupees, find out twenty books cost, twenty books की कॉस्ट कितनी होगी। अब यहाँ पर देखो बेटा, एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, आपको लास्ट में क्या दिया हुआ है, बुक्स दी हुई है, जो चीज़ लास्ट में गिवन है वहीं से हमें क्वेश्चन को स्टार्ट करना है। लास्ट में क्या गिवन है, बुक्स गिवन है, तो बुक्स से स्टार्ट करेंगे। शुरू में क्या था, ten books cost equals to कितनी थी, वन थाउजेंड। अब हम वन की निकालेंगे, एक बुक की पता होगी तभी तो हम बाकियों का बता सकते हैं ना। वन बुक की कॉस्ट कितनी हो जाएगी, अब ये थाउजेंड जो है वो यहीं आ जाएगा सेम, और जो ये टेन था ना, ये वाला टेन ये इधर आके नीचे आ जाएगा यहाँ पे। अब हम इसकी कटिंग कर देंगे, अगर कटिंग हो रही है दिख रहा है आपको तो ठीक है, अदरवाइज आप नीचे उतार सकते हैं इसको। तो ये टेन टेन ज़ा हंड्रेड एंड लास्ट में एक और जीरो, तो ये हंड्रेड पे कट हो गया। अब हमें कितने बुक की कॉस्ट पता करनी थी, ट्वेंटी बुक की कॉस्ट, तो एक बुक की कॉस्ट कितनी आ गई, हंड्रेड रुपीज़। तो ट्वेंटी बुक की कॉस्ट कितनी होगी, देन हम लास्ट में उसको कर देंगे मल्टीप्लाई, तो हंड्रेड इंटू ट्वेंटी, तो ये आ गया टू थाउजेंड। ठीक है, इस तरीके के जो क्वेश्चंस होते हैं उनको यूनिटरी मेथड कहा जाता है। ये क्वेश्चंस की जो मैंने ट्रिक बताई ये बहुत ही मज़ेदार है, आप इसी को फॉलो कीजिएगा तो आपके कोई भी क्वेश्चंस गलत नहीं होंगे। एक और ले लेते हैं। एक गाड़ी है वो पाँच किलोमीटर में, पाँच किलोमीटर जो सफ़र है वो तय करती है फिफ्टी लीटर में, ठीक है, फिफ्टी लीटर पेट्रोल में। तो उसको पच्चीस किलोमीटर जाने के लिए कितना तेल लगेगा, पच्चीस किलोमीटर जाने के लिए कितना तेल लगेगा उसको। अब देखो लास्ट में गिवन क्या चीज़ है, गिवन चीज़ है किलोमीटर, तो हम क्वेश्चन कहाँ से शुरू करेंगे, हम किलोमीटर से ही शुरू करेंगे। तो कैसे तरीके से, फाइव किलोमीटर के लिए यूज़ करते हैं फिफ्टी लीटर, वन किलोमीटर इस तरफ वही चलेगा जहाँ से क्वेश्चन खत्म हुआ है, किलोमीटर पे था ना, किलोमीटर चीज़ गिवन थी तो यहाँ पे वही चीज़ आएंगी। वन किलोमीटर के लिए आ जाएगा फिफ्टी अपॉन में फाइव, कटिंग कर दी क्या आया टेन। अब कितने का पूछा है उसने, ट्वेंटी फाइव किलोमीटर वो कितने में चलेगी, तो ट्वेंटी फाइव इंटू टेन, तो ये आ जाएगा टू फिफ्टी लीटर। कितना ऑयल लगेगा उसको, टू फिफ्टी लीटर जो ऑयल है वो उसको लगेगा किसमें, ट्वेंटी फाइव किलोमीटर कवर करने में। ठीक है, तो I hope इस टाइप के क्वेश्चन आपको समझ आ गए होंगे। अब हम एक और टॉपिक इसके अंदर आ जाता है, that is selling price और कॉस्ट प्राइस और selling price. इसका मतलब क्या है, अगर मैंने दस रुपये की एक चीज़ खरीदी और वो मैंने बारह रुपये में बेच दी, तो दस रुपये में जो चीज़ खरीदी है उसको हम बोलेंगे कॉस्ट प्राइस, और जो बेची है उसको हम बोलेंगे selling price. ठीक है, selling price. अब यहाँ पर देखो एक चीज़ होती है प्रॉफिट या लॉस, आपने सुना ही होगा। अब मान लो आपका कोई दोस्त था और उसने बोला यार मैं एक पेन लेके आया हूँ जो बहुत अच्छा है, चमकता है और उसमें लाइटनिंग भी होती है वगैरह वगैरह, और ये हंड्रेड रुपीज़ का मैं लेके आया था। ठीक है, अब तुम्हारा कोई फ्रेंड आया तो उसने तुम्हें बोला कि यार मुझे ये पेन दे दे बहुत अच्छा है, तो तुम कितने का लाए हो, तो तुम थोड़ा सा लालची हो जाओगे, तुम कहोगे मैं तो एक सौ दस रुपये का लेके आया हूँ, तो तुझे लेना है तो एक सौ दस रुपये का ले ले। तो मतलब तुम उसको अपने रेट से ज़्यादा का बेच रहे हो, मतलब तुम्हारा कॉस्ट प्राइस जो था वो तो हंड्रेड था, लेकिन तुमने बेचा कितने का, वन वन ज़ीरो का। तो ओवरऑल तुम्हें प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ? जब तुम ज़्यादा में कोई चीज़ बेचते हो तो उसको प्रॉफिट बोला जाता है। तो यहाँ पर हमें दस रुपये का प्रॉफिट हुआ। लेकिन अगर हमारा कोई, हम कुछ लेके आते हैं, हम सौ रुपये का पेन लेके आते हैं और हमारा भाई या बहन आ जाता है, वो कहते हैं यार मुझे दे दे प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, ये हमारा कोई बेस्ट फ्रेंड आ जाता है, तो हम कहते हैं चल ठीक है कोई बात नहीं, तो पचास रुपये में ले जा। तो अब वहाँ पर हम क्या कर रहे थे, हम उसको सस्ते में दे रहे हैं, तो मतलब वहाँ पर लॉस हो रहा है, तो मतलब फिफ्टी रुपीज़ का वहाँ लॉस हुआ। तो ओवरऑल कंक्लूजन is that कि अगर हमारा सी पी जो है वो कम होता है और एस पी जो है वो ज़्यादा होता है तो हमें क्या होता है, प्रॉफिट होता है। ठीक है, और जैसे ही अगर ये उल्टा कर दो, सीपी हमारा ज़्यादा होता है, एसपी कम, मतलब कम में बेच रहे हैं तो हमें लॉस होता है। ठीक है, अब इसी तरीके से एक फॉर्मूला आ जाता है that is profit percent और लॉस परसेंट। इसको किस तरीके से करते हैं, मान लो सौ रुपये की एक चीज़ थी, सीपी सौ रुपये का था और एसपी जो है वो वन ट्वेंटी का था। अब मुझे यहाँ बताना है प्रॉफिट परसेंट हुआ या लॉस परसेंट।
तो कितना हुआ? तो बेटा देखो प्रॉफिट तो हमें सिंपल निकल सकता है माइनस करके, लेकिन यहाँ परसेंट का साइन लगा है तो उसके लिए एक पर्टिकुलर फॉर्मूला यूज़ होता है। सीपी सौ था एसपी एक सौ बीस था, कितने का प्रॉफिट हुआ? बीस रुपये का प्रॉफिट हुआ तो यहाँ पर कितना आ जाएगा? मतलब कि बीस रुपये प्रॉफिट, लेकिन हमें तो परसेंटेज फाइंड आउट करनी है। तो परसेंटेज फाइंड आउट करने के लिए फॉर्मूला होता है, अगर मैं प्रॉफिट परसेंट की बात करूँ तो फॉर्मूला होता है प्रॉफिट, जो प्रॉफिट बना, जैसे बीस रुपये का प्रॉफिट हो रहा था ना, वो अपॉन में सी पी इंटू में हंड्रेड, इस तरीके का फॉर्मूला बनेगा, ठीक है। अगला है लॉस परसेंट, लॉस अपॉन में सी पी इंटू में हंड्रेड। इस तरीके के क्वेश्चंस में इस तरीके का फॉर्मूला यूज़ होता है, ठीक है। अब एग्जांपल कर लेते हैं। मान लो अगर मुझे सीपी जो है वो सौ रुपये था और मैंने वो चीज़ जो है वो एक सौ बीस रुपये में बेची, मैंने बोला कि मुझे प्रॉफिट परसेंट या लॉस परसेंट बताओ, तो हमें इतना तो समझ आ ही रहा है कि भाई प्रॉफिट हो रहा है, सौ के लाई एक सौ बीस का बेच दिया, मतलब बीस का प्रॉफिट हुआ। तो फॉर्मूला क्या था, जो प्रॉफिट है वो ऊपर अपॉन में क्या आ जाएगा सीपी, हमेशा नीचे सीपी आएगा, तो सीपी कितना है हंड्रेड और इंटू में क्या आना था हंड्रेड आना था, हंड्रेड से हंड्रेड कट गया, ट्वेंटी परसेंट का हमें क्या हो रहा है प्रॉफिट हो रहा है। ओके, तो I hope ये चीज़ आपको समझ आ गई होगी और इसमें अब आप लोगों को डाउट नहीं रहेगा इन कॉन्सेप्ट में। अब एक लास्ट कॉन्सेप्ट जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट, वो हम कर लेते हैं, जिसमें लास्ट में क्वेश्चंस बनते हैं। आ जाता है Principal, इसके अलावा में आ जाता है रेट, इसके अलावा में आ जाता है टाइम और एक आ जाता है अमाउंट। इस टाइप के क्वेश्चंस भी आपको लास्ट में देखने के लिए मिल सकते हैं सेम चैप्टर में, ठीक है। तो ये क्या-क्या होते हैं, देखो बेटा सिंपल सी चीज़ है। अगर मान लो मैं सौ रुपये आपसे उधार ले रही हूँ, ठीक है, आप मुझे बोलोगे ठीक है मैं आपको वन मंथ का टाइम देता हूँ और आप मुझे एक महीने बाद पैसे दे देना, लेकिन आप मुझे टेन परसेंट इंटरेस्ट रख के देखना। तो टेन परसेंट
हाँ सही कह रहे हैं ज़्यादा वो तेज हो जाती है।
चुप हो जाओ, तो टेन परसेंट इंटरेस्ट का मतलब ये होगा कि मैंने सौ रुपये जो है वो लिए और टेन परसेंट मुझे उसके ऊपर इंटरेस्ट रख के उस चीज़ को देना है, तो हंड्रेड का टेन परसेंट निकालूंगा मैं, तो हंड्रेड का इंटू टेन परसेंट ऐसे ही निकलता है। लेकिन अभी मैंने ये बोला कि टेन परसेंट रख के मुझे आपने देना है, तो हंड्रेड का टेन परसेंट निकालेंगे तो टेन होगा, मतलब हंड्रेड में टेन को ऐड कर देंगे तो ये बन जाएगा वन वन ज़ीरो। तो मतलब सिंपली बात क्या हुई कि सौ रुपये जो दिए थे, जो मैंने उधार दिए थे, वो था Principal, उसको बोला जाता है Principal, और जो दस रुपये ऐड हुए उसको बोला जाएगा इंटरेस्ट, उसको क्या बोला जाएगा इंटरेस्ट। और इसके अलावा में दस रुपये जो ये इंटरेस्ट थे और लास्ट में जो टेन परसेंट रेट हमने बताया उसको हम रेट बोलते हैं, जो कि परसेंटेज फॉर्म में दिया हुआ होता है। और एक हो जाता है टाइम, टाइम को हम ईयर से मेंशन करते हैं, जैसे टू ईयर के लिए दिया, थ्री ईयर के लिए दिया, इस तरीके से, ठीक है। I hope इसका कॉन्सेप्ट आपको समझ आ गया होगा। अब इसमें क्वेश्चन किस तरीके से करने होते हैं, जैसे मान लो हमारे पास फॉर्मूला बनता है simple interest equals to principal into rate into time upon में आ जाता है हंड्रेड। ठीक है, ये फॉर्मूला आपको देखने के लिए मिलेगा। तो पी आर टी अपॉन में हंड्रेड। क्वेश्चन कैसे आता है? Principal आपको मान लो दिया है फाइव हंड्रेड, इसके अलावा में आपको रेट दिया हुआ है यहाँ पर फाइव परसेंट, टाइम दिया हुआ है वन ईयर, और इसके अलावा में आपको सिंपल इंटरेस्ट जो है वो फाइंड आउट करना है। ठीक है, तो आपको इसको किस तरीके से करना होगा, अगर सिंपली मैं बात बोलूँ तो आपको इसको करने का तरीका सिंपल है। सबसे पहले पी आर टी वाला formula P into R into T upon में हंड्रेड, ये फॉर्मूला लगना होता है। तो पी कितना है फाइव हंड्रेड, are कितना है फाइव, टी कितना है वन ईयर और अपॉन में हंड्रेड। कटिंग कर देंगे इसकी, हंड्रेड फाइव ज़ा फाइव हंड्रेड। अब यहाँ पर जब आप सबको मल्टीप्लाई करोगे, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पर सिंपल इंटरेस्ट जो आ गया वो होगा ट्वेंटी फाइव। ठीक है, इस तरीके से आपको क्वेश्चंस जो हैं वो देखने के लिए मिलते हैं। अब इन्हीं क्वेश्चंस में एक चीज़ वो और बोल देगा, एक आपको अलग चीज़ दिख जाएगी, that is amount. Amount का मतलब क्या होता है बेटा, जब हंड्रेड रुपीज़ मैंने उधार दिए थे, दस रुपये मैंने इंटरेस्ट के ऐड कर दिए, जब इन दोनों चीज़ों को ऐड कर दिया जाता है तो वो बन जाता है अमाउंट। ठीक है, वो आपका कैसे निकलता है, जब आपको सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला पता है पी आर टी, वो आप निकाल लेते हो, प्लस में आपका जो Principal होता है वो, जब दोनों चीज़ों को आप ऐड कर दोगे तो उसको बोला जाता है अमाउंट। ठीक है, इस तरीके से आपका क्वेश्चंस जो है वो फाइंड आउट होते हैं, इस तरीके से आपको लास्ट में देखने के लिए मिलेगा। अब इसके बाद आगे एक चीज़ और आ जाती है जो हमें उल्टा करके दे देते हैं। उल्टा करके कैसे देंगे, मान लीजिए हमें सिंपल इंटरेस्ट दे दिया उन्होंने पच्चीस रुपये और इसके अलावा में हमें रेट दे दिया उन्होंने फाइव परसेंट, टाइम दे दिया हमें उन्होंने टू इयर्स, और Principal जो है वो बोल दिया कि निकाल लो, Principal भाई निकालो, हमें नहीं पता। तो इसको किस तरीके से करेंगे हम, अब हमें Principal तो गिवन नहीं है लेकिन सिंपल इंटरेस्ट गिवन है। तो यहाँ पर हमारा करने का सिंपल तरीका ये है कि फॉर्मूला ये है, simple interest equals to P into R into T upon में हंड्रेड। तो सिंपल इंटरेस्ट का मतलब क्या हुआ, सिंपल इंटरेस्ट के नीचे हम लिख देंगे ट्वेंटी फाइव क्योंकि वो ऑलरेडी गिवन है। Principal नहीं दिया तो Principal ऐसे ही, रेट हमें दिया है फाइव परसेंट तो फाइव यहाँ पर, और टी दिया है वन ईयर और अपॉन में क्या आ जाता है हंड्रेड। इस तरीके से प्रेजेंटेशन पूरी सेम ही रहेगी, बस हमें ये ध्यान रखना है कि हम किस तरीके से इसको क्रॉस मल्टीप्लाई में कर सकते हैं। बस जो जो चीज़ें गिवन थी वो लिख लेना है, वरना बच्चे जो हैं वो डर जाएंगे कि सिंपल इंटरेस्ट गिवन है, अब हम क्या करें। तो इसको इस तरीके से करना है सिंपल, जो चीज़ जिस जगह पर है उस जगह पुट कर दो बस, और फिर उसके बाद क्रॉस मल्टीप्लाई। तो जब यहाँ पर P है, इस वाली वैल्यू को नीचे डालना है और ट्वेंटी फाइव और हंड्रेड ऊपर आएंगे, मतलब ट्वेंटी फाइव इंटू हंड्रेड और अपॉन में आ जाएगा फाइव और इधर आ जाएगा P। अब फाइव टू ज़ा टेन, ज़ीरो की ज़ीरो। अब इसको जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा ट्वेंटी फाइव टू ज़ा फिफ्टी, तो ये आ गया फाइव हंड्रेड ठीक है? तो इस तरीके से आपको क्वेश्चंस जो हैं वो देखने के लिए मिलेंगे। तो आई होप आपको ये चैप्टर जो है वो बेस समझ आ गया है और अब आप जब चैप्टर करोगे तो आपको कुछ कुछ दिमाग में धीरे धीरे घुसना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है बेटा? तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ जल्दी मुलाकात होगी। Thank you so much for watching. Bye bye.